वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा कि मोदी सरकार ज्ञान यानी जी वाई एन पर फोकस कर रही है। जी माने गरीब, वाई यानी युवा, ए यानी अन्नदाता मतलब हमारे किसान और एन मतलब नारी शक्ति, महिलाएं। हमने इसके पार्ट वन और पार्ट टू और पार्ट थ्री में गरीबी, युवाओं और किसानों की बात की है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। इस वीडियो में हम बात करेंगे महिलाओं के मुद्दों पर कि मोदी सरकार महिलाओं के मुद्दों पर कहां खड़ी है, इसका हिसाब किताब करते हैं। लेकिन उससे पहले एक अपील, अगर आप स्वतंत्र पत्रकारिता को सपोर्ट करना चाहते हैं तो Quint Hindi का मेंबर बने। इसके आपको कई फायदे भी मिलेंगे। ज़्यादा जानकारी डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर मिलेगी।
एक अकेला हिंदुस्तान को बचाने वाला चुनाव है।
भारत में जितने लोगों के पास रोजगार है उसमें महिलाओं की भागीदारी में कई दशकों से कमी देखी गई है। ये ट्रेंड पिछले नौ सालों में और भी बदतर हो गया है। वर्ल्ड बैंक के आंकड़े बताते हैं कि 2012 में महिलाओं की भागीदारी 27% थी, लेकिन 2021 तक ये गिरकर 22.9% हो गई है। ये नीचे जाता ग्राफ बेहद चिंताजनक है, लेकिन थोड़ा बहुत पॉजिटिव भी है। हमने आपको पिछले 9 साल का आंकड़ा बताया, लेकिन केवल 2022 की बात करें तो महिलाओं की भागीदारी में 24% की मामूली वृद्धि हुई है। 2023 में ये बढ़कर 34% हुई है। लेकिन राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो अपनी रिपोर्ट में महिला सुरक्षा की गंभीर वास्तविकता पर प्रकाश डालता है। 2022 में महिलाओं के खिलाफ अपराध के चार लाख पैंतालीस हजार दो सौ छप्पन मामले सामने आए। इसके हिसाब से अंदाजा लगाएं तो हर घंटे लगभग इक्यावन एफआईआर दर्ज हो रही है। सोचिए, कई केसेस तो रिपोर्ट ही नहीं होते हैं। आपको पता है महिलाओं के खिलाफ हर साल अपराध बढ़ रहे हैं। इस साल की तुलना में महिलाओं के खिलाफ अपराध की संख्या चार लाख अट्ठाईस हजार दो सौ अठहत्तर थी, जबकि 2020 में तीन लाख इकहत्तर हजार पाँच सौ तीन मामले दर्ज किए गए थे। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Quint Hindi.